जय मसीह की मसीह परिवार, वचन जीवन कार्यक्रम में आप सभी को हम स्वागत करते हैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से और धन्यवाद देते हैं हमारे साथ में शामिल होने के लिए। यह याद रखना, वचन ही जीवन है, जीवन ही वचन है, क्योंकि बिना वचन के परमेश्वर को प्रसन्न करना असंभव है। क्यों ना हम प्रार्थना कर लें। स्वर्ग पिता, धन्यवाद देते हैं आज इस समय के लिए जो आपने ठहराया कि आपके वचन के द्वारा हम सीख सके, आपके वचन के द्वारा जो उद्धार हमें मिलता है, आपके वचन के द्वारा हमें चंगाई को मिलता है, आपके वचन के द्वारा हम अपने जीवन में आगे बढ़ते हैं, वो समर्थ को पाते हैं प्रभु जी, क्योंकि आपका वचन ही हमें वो रास्ता को दिखलाता है कि सही समय पर सही जगह पर रहने के लिए। पवित्र यीशु के नाम से आमेन, आमेन। तो आज हम वचन में से देखेंगे कि परमेश्वर का वचन अपने विषय में क्या कहता है, और वो ये कहता है कि हम परमेश्वर के वचन की महिमा से चंगाई प्राप्त करते हैं। हम लोग जो है, मनुष्य जो है, वो परमेश्वर के वचन की महिमा से चंगाई प्राप्त करते हैं, यानी कि वचन के द्वारा हमें उद्धार मिलता है, वचन के द्वारा हमें चंगाई को मिलता है। आमीन। तो अगर हम देखते हैं कि जो जैसे हम लोग रहते हैं, हम लोग चाहते हैं कि हम चंगाई में या स्वास्थ्य में अपना जीवन को व्यतीत करें, उसी प्रकार से या हम ये कह सकते हैं कि जितना हम चाहते हैं कि हम चंगाई में अपने जीवन को व्यतीत करें, उससे कहीं ज्यादा परमेश्वर चाहता है कि उसके लोग, उसके जो संतान है या उसके जो बेटा या बेटी जो हम लोग हैं, वो चंगाई में अपने जीवन को व्यतीत करे। और वो चंगाई हमें शरीर में मिलता है, वो चंगाई हमारे जीवन में, सिर्फ हमारे नहीं, हमारे परिवार में, हमारे जो यार दोस्त रहता है उसमें, उस लोग, उन लोगों में भी चंगाई परमेश्वर चाहता है रहने के लिए। और दाऊद ने ये जाना और समझा, और दाऊद कहता है साम्स 107:20 में कहता है कि वह, <clears throat> वह अपने वचन के द्वारा अप, आपको चंगा करता है और जिस गड्ढे में वे पड़े थे उससे निकालता है। आमीन। फिर से मैं पढ़ दूं, वह, वह कौन है? परमेश्वर अपने वचन के द्वारा उन्हें, उनको चंगा करता है, यानी कि हमें चंगा करता है, अपने लोगों, अपने प्रजा के लोगों को चंगा करता है, और जिस गड्ढे में पड़े थे उस, उसमें से निकालता है। परमेश्वर अपने वचन के द्वारा उस गड्ढे पे, उस जगह पर, जो स्थान पर हमें रहना नहीं है, उससे हमें निकालता है। कैसे? अपने वचन को बेचकर या अपने वचन को सुनाकर। वो अपने वचन के द्वारा हमें दिखलाता है कि किस मार्ग में हमें चलना है प्यारे लोग। वो वचन बहुत से समय हम लोग पढ़ते हैं वचन, बहुत से समय हम प्रचार जो होता है, इस समय आप वचन को सुनते हैं और परमेश्वर अपने वचन के द्वारा आपसे बातें करता है और ये कहता है कि मेरे वचन में वो सामर्थ्य है कोई आपको चंगाई दे सकता है। आमीन। वो एक अलग बात है कि जब हम वचन को अपने मुख से बोलते हैं, लेकिन मैं ये आज दिखलाना चाहता हूं कि वो वचन जो देहदारी होकर वो ऐसा कार्य को किया, या हम कह सकते हैं ना, अगर, अगर कोई हम लोग विल बनाते हैं या कोई पैपा, उसमें एक सील को मारते हैं और वो सील कहता है कि ये ओरिजिनल कॉपी है या ऐसा ही होगा, ठीक है। उसी प्रकार से हम देखेंगे कि धर्मशास्त्र कहता है यही वचन परमेश्वर का वचन देहदारी, आपने पिछले सप्ताह देखा होगा कि हमने वचन के बारे में बताया कि वो वचन देहदारी हुआ और वो यीशु मसीह ही था, ठीक है, यीशु मसीह परमेश्वर का वचन था। तो हम फिर से देखेंगे यूहन्ना के किताब में कहता है पहला और पहला और चौदह में देखेंगे, यह कहता है कि आदि में वचन था और वचन परमेश्वर के साथ में था, यानी कि वचन या प्रभु यीशु मसीह जो वचन है वो परमेश्वर के साथ में आदि में, शुरुआत में, संसार के रचना होने से पहले वो था और वचन परमेश्वर था। आमीन। यहां पर कहता है आदि में वचन था, वचन परमेश्वर के साथ था और वचन परमेश्वर था, और वचन देहधारी होकर हुआ और अनुग्रह और सच्चाई से परिपूर्ण होकर हमारे बीच में डेरा डाला। ये यूहन्ना कहता है, क्योंकि यूहन्ना पर यीशु मसीह के साथ में था और वो परमेश्वर की महिमा यीशु मसीह में देखा और हमने उसकी ऐसी महिमा देखी जैसी पिता की एकलौता की महिमा। वो कहता है कि हमने जो महिमा देखी वो परमेश्वर की एकलौता की महिमा, एकलौता पुत्र की महिमा देखी और वो प्रभु यीशु मसीह था। हम बहुत से समय ये, ये, ये कहते हैं या बहुत से समय लोग ये नहीं जानते हैं कि वचन ही है जो हमें चंगाई को देता है। परमेश्वर का वचन के द्वारा हम चंगाई को प्राप्त करते हैं। यीशु मसीह हमें चंगाई को दे दिया है। हम देखते हैं फर्स्ट पीटर टू ट्वेंटी फोर में, वो ही, वो आप ही, वो आप ही, या हम ये कह सकते, यहाँ पर हम लिख सकते हैं या बोल सकते, यीशु हमारे पापों को अपने देह पर लिए हुए क्रूस पर चढ़ गया। ठीक, हमारे पापों को लेकर क्रूस पर चढ़ गया, जिससे हम पाप के लिए मर करके धार्मिकता के लिए जीवन बिताए। उसी के मार खाने से तुम चंगे हुए। ये नहीं कहता कि उसी के मार खाने से तुम चंगे होंगे, लेकिन ये कहता कि तुम चंगे हुए। ठीक है, जो हो गया है, चंगाई हमें मिल गया है। ठीक है, शरीर में बीमारी आता है, आज हम चंगाई को प्राप्त करते हैं, वो इसका मतलब ये कि वो जो चंगाई हमारे में है, जो यीशु मसीह हमें दिया, वो चंगाई प्रकट होता है, या उस चंगाई को हम अपने शरीर में देखते हैं। उसका मतलब ये नहीं कि चंगाई अभी हमें मिला, नहीं, वो चंगाई के लिए यीशु दो हज़ार बीस वर्ष पहले हमारे और आपके लिए क्रूस पर बलिदान हुआ। पहला उसने पाप को हटा दिया हमारे लिए, फिर जो पाप के द्वारा बीमारी आया उस बीमारी को हमारे लिए हटा दिया। यानी कि जब वो कहता है कि वचन के द्वारा हमें चंगाई मिलता है, यीशु मसीह ही वो वचन है, उसके द्वारा हमें चंगाई मिलता है। प्यारे लोग, आज हम देखते हैं हमें चंगाई में रहना है तो हमें अपना निगाह प्रभु यीशु मसीह पर लगाना है। हम लोग विश्वास के विषय में बातें करते हैं बहुत समय, कहता है कि हमारे प-, विश्वास जो है वो बड़ा है। हम ब-, वि-, चंगाई के विषय में बातें करते हैं, चंगाई के विश-, विश्वास के विषय में बातें करते हैं, वो कुछ भी ग-, उसमें कुछ गलत नहीं है। लेकिन जब वह वचन हमारे आत्मा में सत्य बन जाएगा या हमारे आत्मा में वो वचन जब जीवित हो जाएगा, हू, तब चंगाई हमारे भौतिक शरीर में कार्य करता है या प्रकट होता है। ठीक है, ये वचन जब हमारे जीवन में जीवित हो जाएगा, हमारे शरीर में जीवित हो जाएगा, हमारे आत्मा में जीवित हो जाएगा, तो क्या होगा? वो वचन हमारे शरीर में प्रकट होने लगेगा या उसका जो कार्य है वो प्रकट होने लगेगा। आमीन। हम लोग देखते हैं, अ, चलो देखते हैं यशायाह के किताब। ठीक है, यशायाह में देखते हैं, ये कहता है यशायाह 53 4 और 5 में देखे, बोले निश्चय उसने हमारे रोगों को सह लिया, हमारे रोगों को सह लिया और हमारे ही दुखों को उठा लिया, तो भी हमने उसे परमेश्वर का मारा कूटा और दुर्दशा में पड़ा हुआ समझा, परंतु वह हमारे ही अपराधों के कारण घायल किया गया और हमारे धार्मिक अधर्म के कामों के, के कारण कुचला गया। हमारे ही शांति के लिए उस पर ताड़ना पड़ी कि उसके कोड़े खाने से हम भला चंगे हो जाए, हम भला चंगे हो जाए। ये यशायाह 400 वर्ष पहले भविष्यवाणी को किया, उसके बाद में 400 वर्ष बाद यीशु मसीह आया और ये वचन को पूरा किया। उसने हमारे रोगों को, उसने हमारे दुखों को अपने ऊपर ले लिया। याद रखना ये बात, जब उसने हमारे रोगों को ले लिया प्यारे लोग, आज हमें उस रोग को उठाना या सही अच्छी तरह से कहता, बोले निश्चय, अंग्रेजी में कहता है श्योरली ना, अगर हम कुछ कहे कि निश्चय या श्योरली, उसके मतलब वो होकर ही रहेगा। तो यीशु ने निश्चय उसने हमारे रोगों को उठा लिया, हमारे रोगों को सह लिया, उसने हमारे स्थान को लेकर उस रोगों, रोग को अपने ऊपर ले लिया, अब हमारे दुख को उसने अपने ऊपर ले लिया और उसने अपना चंगाई या उसके खोड़े खाने से, हमारे सजा को सहने से क्या होता है कि हमें चंगाई को प्राप्त होता है। जब परमेश्वर अपना वचन भेजता है तो वह उसे पूरा करने के लिए परमेश्वर अपना वचन को देखता है। यानी कि परमेश्वर जब अपन वचन को, जैसे हमने पढ़ा था साम्स 120, 107 वर्स 20 में पढ़ा था कि परमेश्वर अपने वचन को बेचकर या यीशु को बेचकर उसने हमें चंगाई को दिया है। तो अगर परमेश्वर अपना वचन भेजता है तो वह उसे पूरा करने के लिए, अपना वचन को पूरा करने के लिए अपने वचन को वो देखता है और वह अपने वचन के द्वारा हमें चंगा करता है। आमीन। वो वचन भेजता है और वो अपने वचन को देखता है कि उसे पूरा करे, जो वो भेजा है वो पूरा करे। मैंने शुरुआत में कहा था कि अगर हम देखें परमेश्वर जो कहता है वो करता है। अगर उसने एक बात को किया, वो धर्मशास्त्र कहता है कि वो मनुष्य नहीं कि वो झूठ बोले। ठीक है, मनुष्य एक बात कर कर वो झूठ बोल देता है। अगर कहीं पर पहुंचना कहता है कि हम 7 बजे पहुंचेंगे, वो वापस 7 पहुंचता है और कहता है कि ये फिजी टाइम है। जी नहीं, ये फिजी टाइम नहीं है, ये समय समय है। तो क्या होता है कि जब हमें 7 बजे कहीं पर रहना है तो हम 7 बजे रहे। हमें, हम मनुष्य अपने जबान को देते हैं या शब्द को देकर डमाडोल हो जाते हैं या उसे पूरा नहीं कर पाते किसी कारणवश। लेकिन परमेश्वर जब अपना शब्द को देता है, अपने वचन को देता है, वो देखता है कि वो वचन को पूरा भी करेगा। वो परमेश्वर जो है अपने आप को अपने वचन में बांध लेता है। ठीक है, अगर वो कहता है कि मैं अपने वचन बेचकर तुम्हें चंगाई दूंगा तो वो चंगाई देता है। लेकिन जब हम चंगे नहीं होते तो वो परमेश्वर का गलती नहीं है, वो हमारे और आपका कुछ गलती होता है। प्यारे लोग, मैं ये बात करना चाहता हूं, आप देख सकते हो यहां पर लाइट बढ़ता है। ये लाइट जो आता है उसके लिए एक स्विच है। ठीक है, लाइट अपने आप नहीं ऑन होता है, इसके लिए एक स्विच है जो ईएफएल के द्वारा या उसके जो द्वारा वो, वो पावर आता है, वो पावर आता है। लेकिन हम ये नहीं कह सकते हैं कि अगर हम स्विच नहीं ऑन करते हैं और ये नहीं कहते, कह सकते हैं कि वो लाइट नहीं है, लाइट नहीं आता, ईएफएल अपना काम को नहीं, नहीं नहीं, उसने अपना कार्य को किया है, वो जो पावा, वो करंट जो है उसे भेज दिया है। हमें क्या करना है, हमें उस स्विच को ऑन करना है। उसी प्रकार से जब परमेश्वर कहता है कि मैं अपने वचन बेचकर चंगाई को देता हूं, तो वो अपना वचन भेज डाला है, वो भेज दिया है। हमें उसे स्विच को ऑन करना है और उसे विश्वास, वो स्विच है विश्वास जो हमें और परमेश्वर के वचन को कनेक्ट करता है, उसके द्वारा हम चंगाई को प्राप्त करते हैं। प्यारे लोग, आज परमेश्वर जो है वो अपने वचन के सामर्थ्य के द्वारा हमें चंगाई को देता है। हम उसे में कनेक्ट हो जाए। और जब हमें चंगाई को नहीं मिलता है, हमें ये नहीं देखना है कि गलती क्या है परमेश्वर में, क्योंकि हम जल्द से परमेश्वर में गलती निकाल देते हैं, लेकिन परमेश्वर गलत नहीं, वो गलत हो ही नहीं सकता है, क्योंकि वो महान परमेश्वर है। लेकिन हम अपने आप को देखें कि कहां पर हम गलत स्थान पर है। प्यारे लोग, ये याद करना कि वो जो विश्वास हमें करना है परमेश्वर के वचन में, और जब हम वचन में विश्वास करेंगे चंगाई हमारे लिए है। यीशु मसीह आकर उस वचन को पूरा किया, वो जो, वो जो सजा हमें सहना था उसने सह लिया और उसे पूरा किया कि उसके द्वारा हम उद्धार को पा सके, उसके द्वारा हम चंगाई को पा सके। इसीलिए यहां पर हम हमने पढ़ा यशायाह की किताब में, यशायाह कह सकता है कि निश्चय यीशु मसीह ने हमारे रोगों को, जो मनुष्य का जो रोग था, जो दुख था, उसे उठा लिया। अगर यीशु ने उसे उठा लिया, हमें लेकर चलना नहीं है। मुझे याद आता है कहानी को मैंने ये सुना था कि एक व्यक्ति अगर नमूने के तौर पर देखा जाए तो समझ लो एक व्यक्ति आता है नसोरी से सुबह मार्केट के लिए, वो, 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 वो जो अपना जो क्या कहते हैं वो वेजिटेबल्स है, साग भाजी है, उसे बेचने के लिए, और वो अपने कंधे पर लाद कर लेकर आता है, वो जो एक बस्ता में भरकर वो घड़ू है लाद के। लेकिन जब रास्ते पे वो चलते आता है और एक, एक, एक व्हीकल आता है, वेन आता है, जो उसका जो ड्राइवर था या ओनर था, उसे देखकर दया आया, कहता है कि आओ भाई मैं भी सुबह जा रहा हूं, आप मेरे वे-, म-, जो पीछे केरिया है उसमें बैठ जाओ। और वो व्यक्ति चढ़कर बैठ जाता है, ठीक है। लेकिन जब वो चढ़कर बैठता है, वो जो गठरी है वो अपने ऊपर ही रखा हुआ है, तो उसका लाभ क्या है? कोई लाभ नहीं है। उसी प्रकार से बहुत समय हम लोग जो हमारे लिए यीशु मसीह ने कर दिया है, या हम यीशु मसीह के पास जाते हैं, प्रार्थना में उससे बातें करते हैं, उसके अपने रोग या अपने दुखों को बारे में बताकर बता देते हैं, लेकिन जब हम आमीन करते हैं उसके बाद में वो दुख सब लेकर आ जाते हैं। हमें जो देना है वो दे दीजिए, वहां पर रख दीजिए, यीशु मसीह के पैर पर रख दीजिए, और वहां से हम खाली आए। इस व्यक्ति ने वैन में बैठा, लेकिन वो गठरी लेकर बैठा, वो जो घड़ुआ था, उसका जो, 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 जो बोझा था वो अपने कंधों पर ही रखा हुआ था। उससे बैठकर उस बोझा को उस, उस केरिया में वह नीचे वहां पर रखना था ताकि वह आराम से बैठकर आ सके। उसी प्रकार से प्यारे लोग, परमेश्वर जो यीशु मसीह कहता है, हे बोझ से दबे हुए लोग मेरे पास आओ, मैं तुझे विश्राम दूंगा। हे बोझ से दबे हुए लोग, हे पीड़ा से दबे हुए लोग, पीड़ित लोग मेरे पास आओ, मैं तुम्हें चंगाई देता हूं, क्योंकि मेरे द्वारा चंगाई आया है, मैं चंगाई को लेकर आया हूं, मैं तुझे जीवन देता हूं। बहुत।
बहुतायत सा जीवन देता हूं। और आज हम प्रभु यीशु मसीह के पास आते हैं, रोते हैं, गाते हैं, प्रार्थना को करते हैं, लेकिन जब वहां स्थान से निकल कर जाते हैं, जितना भी चीज हमें उसके पैर पर रखना था वो लौट कर लेकर चला जाते हैं। तो यीशु मसीह हमारे लिए क्या कर सकता है? कुछ नहीं। उसी प्रकार से जैसे हम वहां पर जाते हैं, हम जानते हैं कि पावर है, ये करंट दौड़ता है, लेकिन हम स्विच को नहीं ऑन करते हैं। हमें उस स्विच या विश्वास को द्वारा वहां पर रखना है और ये जान ले कि निश्चय उसने, प्रभु यीशु मसीह ने हमारे और आपके लिए, हमारे और आपके लिए चंगाई दिया है। आमीन। मैं पढ़ना चाहूंगा, मैं पढ़ना चाहूंगा यिर्मयाह 1:12, इसके विषय में मैंने बातें करी, लेकिन पढ़ना चाहूंगा। यह कहता है, तब यहोवा ने मुझसे कहा, यानी कि यहोवा जो है परमेश्वर यहां पर यिर्मयाह से बातें करता है और कहता है, तुझे ठीक दिखाई दिया, दियाई, तुझे ठीक दिखाई पड़ा है, क्योंकि मैं अपने वचन को पूरा करने के लिए जागृत, जागृत हूं। यानी कि मैं अपने वचन को पूरा करने के लिए तैयार हूं। जो उसने कहा वो तैयार है। यहां पर हम देखते हैं कि शुरुआत से अगर पढ़े तो यहां पर यिर्मयाह, परमेश्वर यिर्मयाह से कहता है कि मैंने तुझे अब तुम्हारे माता के गर्भ से चुन लिया है, चुन लिया हूं, ताकि तुम जाए, लोगों से बातें करे, देश से जो तू कहेगा वो होगा। क्योंकि परमेश्वर उसके मुख में कहता है कि मैं तुम्हारे मुंह में वचन को रखूंगा और तू कहेगा। यिर्मयाह क्या कहा कि मैं एक बच्चा हूं कैसे, या मैं छोटा बालक बच्चा हूं कैसे मैं कहूंगा। और परमेश्वर कहता है कि ये मत कह कि तू छोटा बच्चा, मैं तुम्हारे मुंह पर शब्द रखूंगा और तू जाकर कहेगा। और फिर उसके बाद में परमेश्वर कहता है यिर्मयाह से कि क्या तुम देखते हो? तो यिर्मयाह कहता है कि मैं देखता हूं बादाम का वृक्ष जो एक, एक, एक शाख, बादाम का जो वृक्ष है या जो पेड़ है उसमें से एक, एक और ब्रिज निकलता है, बादाम का पेड़ में से जो नया ब्रिज निकलता है। तो परमेश्वर कहता है कि यह सही जो तूने देखा, यानी कि मैं नया कार्य करता हूं, नया कार्य करूंगा और मैं जो जिसके लिए अपना शब्द को भेजूंगा, जिस कार्य के लिए मैं देखूंगा कि वो पूरा होगा। प्रभु की जय। अगर परमेश्वर कहता है कि मैं तुम्हारे लिए चंगाई भेजता हूं, तो परमेश्वर देखेगा कि तुम्हारे शरीर में चंगाई प्राप्त हो। और इसीलिए उसने रुका ही नहीं, यीशु मसीह को बेचकर हमें और आपको चंगाई को दिया। आमीन, हालेलुया, प्रेज गॉड।
तो हम देखते हैं, मैंने यहाँ पर लिखा, जब परमेश्वर अपना वचन भेजता है तो वह उससे पूरा करने के लिए परमेश्वर अपने वचन को देखेगा और वह अपने वचन के द्वारा हमें चंगा, चंगा करेगा। निश्चय उसने हमारे रोगों को सह लिया और हमारे दुखों को उठा लिया। तब हम रोग या दुखों को उठाने के लिए आवश्यकता या हमें आवश्यकता नहीं है। ठीक है, तब हमें रोग और दुखों को उठाने के लिए आवश्यकता नहीं है। वह हमारा हिस्सा नहीं है, हो सकता है, क्योंकि परमेश्वर ने हमारे रोगों और हमारे रोग और पाप को यीशु पर डाल दिया है। ठीक है, वो हमने देखा कि यीशु पर डाल दिया है। सेकंड कोरिन्थियंस 5:21 पढ़े, जो पाप से अज्ञान था, अज्ञान था, उसी के, उसी को उसने हमारे लिए पाप ठहराया कि हम उसमें होकर परमेश्वर की धार्मिकता बन जाए। आमीन। जो पाप से अज्ञान था, जो पाप के विषय में जानता नहीं था, या उसको हमारे लिए पाप ठहराया। प्रभु यीशु मसीह जो पाप नहीं किया था उसने हमारे लिए पाप ठहराया उसको। जब उसे पापी ठहराया या हमारे लिए, हमारे जो बीमारी उसके ऊपर डाल दिया, हमें उसे उठाना नहीं है। आमीन। जो परमेश्वर के धर्मी जन है वह बीमार नहीं हो, हो सकता है। याद रखना, शायद आप ये कहें, अरे कैसे बोल दिया पादरी साहब, क्योंकि बीमारी पीड़ा, मैं ये नहीं कहता हूं कि आता नहीं है, मैं ये कहता हूं जो पर, परमेश्वर के धर्मी जन है वो बीमार नहीं हो सकता और ना पाप उस पर राज कर सकता है, जब तक हम शैतान को प्रभुता नहीं देते हैं देंगे, तब तक शैतान की कोई प्रभुता धर्मी जन पर नहीं हो सकता। यानी कि अगर हम पर शैतान को अपने, अ, का, अपने जीवन में कार्य करने के लिए प्रभुता देंगे, तब वो हमारे जीवन में कार्य कर सकता है। अगर हम नहीं देंगे, हम अपने आप को हर एक समय करें कि मैं परमेश्वर का धार्मिक जन हूं प्रभु यीशु मसीह के द्वारा। I am the righteousness of God in Christ Jesus. मैं परमेश्वर का धार्मिक जन हूं प्रभु यीशु मसीह के द्वारा। और हम प्रभु यीशु मसीह का धार्मिकता को देखेंगे तब क्या होगा? हम शैतान को अपने जीवन में प्रभुता या प्रभुता करने के लिए नहीं देंगे। और जब नहीं देंगे, बीमारी हमें नहीं छू सकता है, पाप हमारे जीवन में राज्य नहीं कर सकता है। परमेश्वर वो, परमेश्वर का वो वचन ही है जो हमें शैतान का स्वामी बनाता है।
मैं फिर से पढ़ दूं, शायद यह बहुत कड़ा पड़ेगा आपको, लेकिन इसे देखना और सुनना और इसे समझना। परमेश्वर का वचन वह वचन है जो हमें शैतान का स्वामी बनाता है। परमेश्वर का वचन या प्रभु यीशु मसीह के द्वारा हम शैतान पर विजय प्राप्त करता है या हम शैतान का स्वामी हमें बनाता है। हम परमेश्वर के संतान हैं, हम परमेश्वर के बच्चे लोग हैं, बेटा या बेटी है, ठीक। मनुष्य के सेवा सेवक है। हम परमेश्वर के संतान है, मनुष्य का सेवक है, हम एक दूसरे को सेवा करते हैं और शैतान का स्वामी है प्रभु यीशु मसीह के द्वारा या परमेश्वर के वचन के द्वारा। हम जब वचन के अधिकार को जान जाएंगे तो शैतान को अपने जीवन में प्रभुता करने नहीं देंगे, बीमारी को अपने जीवन में प्रभुता नहीं करने देंगे, क्योंकि हम ये जान चुके हैं कि यीशु मसीह के मार खाने से हम चंगे हो चुके हैं। हालेलुया, हम चंगे हो चुके हैं। Praise the Lord. तो मैं आज यहीं पर समाप्त करूंगा प्यारे लोग, और मैं ये जानता हूं कि जरूर आपने उत्तेजित को पाया है, और कभी भी अगर बीमारी आपके छूने की कोशिश करेगा तो अब आप वचन के सामर्थ्य या वचन के द्वारा वचन अपने मुख में रखकर यह जान ले, यह सच्चाई है, यह जान ले कि यीशु मसीह ने निश्चय हमारे रोगों को, हमारे दुखों को उठा लिया, हमें उसे उठाना नहीं है। हमें क्या करना है? धन्यवाद देना है परमेश्वर को कि धन्य परमेश्वर, आपने अपने वचन को बेचकर, अपने बेटा को बेचकर हमें चंगाई को दिया और मैं चंगाई में अपने जीवन को बिताता हूं। आमीन। अगर पहली बार आपने परमेश्वर का वचन सुना है और आप चाहते हो परमेश्वर को अपना जीवन देने के लिए, क्योंकि बिना प्रभु यीशु मसीह के द्वारा आप उद्धार को नहीं पा सकते हो, क्योंकि यीशु कहता है मार्ग, सत्य और जीवन मैं हूं, बिना मेरे द्वारा कोई पिता से नहीं मिल सकता है। और यीशु मसीह पर विश्वास लाने से हम उद्धार को पा सकते हैं। तो अगर आप यीशु मसीह पर विश्वास लाते हो तो आज मेरे बाद में यह प्रार्थना को आप करिए, कहिए, स्वर्गीय पिता, मैं विश्वास करता हूं यीशु मसीह प्रभु है, जो क्रूस पर अपना प्राण दिया और तीसरे दिन बाद फिर से जी उठा मुझे पाप से क्षमा करने के लिए। यीशु, मैं आपको अपना जीवन का प्रभु बनाता हूं। आज से मैं आपके मार्ग में चलूंगा, आज से मैं आपके सेवा करूंगा। मुझे पवित्र आत्मा से भर दीजिए ताकि पवित्र आत्मा मुझे आपके मार्ग में हर एक दिन चलाए। यीशु मसीह के नाम से आमेन।
अगर आपने इस प्रार्थना को किया है, जरूर आप हमें कांटेक्ट कीजिए ताकि आपको हम वचन जीवन में आगे बढ़ा सके। आमीन। मदद कर सके आपको आगे बढ़ने के लिए। क्यों ना हम प्रार्थना करें। और मैं चाहता हूं कि इस समय जब आप प्रार्थना करें, अगर कोई भी रोग आपके शरीर में, चाहे कितनो छोटा से छोटा, कितनो बड़ा से बड़ा वो रोग है, परमेश्वर के लिए वो कुछ नहीं, क्योंकि उसके, उसको परमेश्वर ने ऑलरेडी, आ, जज यीशु मसीह में कर दिया है, उसने चंगाई को भेज दिया। तो मैं चाहता हूं कि आप विश्वास के द्वारा अपने हाथों को स्क्रीन की ओर बढ़ाएं और मैं यहां से आपके लिए प्रार्थना करूंगा। स्वर्ग पिता, मैं धन्यवाद देना चाहूंगा आपको कि आपने अपने शब्द को भेजा, अपने एकलौता पुत्र को भेजा जो हमारे स्थान को लिया, हमारे रोगों को उठा लिया और उस रोग, उस पाप को उसने प्रेम के द्वारा क्रूस पर बलिदान को कर दिया। धन्यवाद देते हैं कि यीशु आपके कोड़े खाने से चंगाई को प्राप्त किया है हम, और उसी अधिकार से मैं कहता हूं, हर एक बीमारी का आत्मा, हर एक पीड़ा का आत्मा जो लोगों के शरीर में, शरीर को सताता है, पीड़ा में लाता है, मैं हुक्म देता हूं तुझे यीशु के नाम से निकल कर चला जाए और लौट करना है। पूरे तौर से सर से लेकर पांव तक हर एक बीमारी इस शरीर से निकल कर चला जाए। मैं ओ, वो कान का जो बीमारी है, वो कान पिराता है या वो कान सुनाता नहीं है, इस वक्त वो कान खुल जाए यीशु के नाम से। यीशु, हम धन्यवाद देते हैं आपके चंगाई के लिए, उन आंख में चंगाई के लिए। ओ कि वो आंख पूरे तौर से देखने लगे, वो आंख पूरे तौर से चंगाई में रहे यीशु मसीह के नाम से। ओ फादर, thank you Lord, धन्यवाद यीशु। वो दांत के लिए जो दांत के पीड़ा है, मैं उसे हुक्म देता हूं यीशु के नाम से वो चला जाए और पूरे तौर से वो दांतों में चंगाई आए यीशु मसीह के नाम से। प्र-, प्रभु जी, हम ये प्रार्थना को करते हैं और धन्यवाद देते हैं आपके चंगाई के लिए बहुतायत से। आमीन, आमीन। अगर आप, मैं आपको धन्यवाद दूं- देना चाहूंगा। मैं जानता हूं कि चंगाई आपने प्राप्त को किया है और इस घड़ी आपके जीवन में ये चंगाई प्रकट होता है। हम धन्यवाद देते हैं प्रभु परमेश्वर को। और अगले मिलने तक ये याद रखना कि परमेश्वर आपसे बहुत प्रेम रखता है। यहाँ JCLM में हम लोग आपसे बहुत प्रेम रखते हैं, आपके लिए प्रार्थना को करते हैं और यीशु मसीह ही प्रभु है। Bye bye.
Learn more from God's Word and send us your prayer request by visiting our website www.jclm.org Or you can like our Facebook page, Jesus Christ is Lord Ministries, to keep up with the Now Word of the Lord for the season. Follow us on Instagram, JCLM Fiji. Better still, subscribe to our YouTube channel, JCLM Fiji, to receive the latest teaching of God from the ministry. If you like to host Brother Brian for teaching and ministering at your church or host a conference, you can contact our church office 3315202.